Dear students, NDA mathematics के सेवनटीन्थ लेक्चर में आपका स्वागत है। इससे पहले सिक्सटीन्थ लेक्चर में हमने मैथमेटिक्स का एक important चैप्टर शुरू कर लिया था जिसका नाम है कॉम्प्लेक्स नंबर या सम्मिश्र संख्याएं। इस चैप्टर के फर्स्ट पार्ट में हमने ये सीखा कि कॉम्प्लेक्स नंबर क्या होता है, इंटीग्रल पावर ऑफ आयोटा को भी हमने सोल्व करना सीखा। इसके अलावा कॉम्प्लेक्स नंबर का अलजेब्रा यानी कॉम्प्लेक्स नंबर को प्लस करना, माइनस करना, मल्टीप्लाई करना और डिवाइड करना आदि बेसिक बातें हम फर्स्ट पार्ट में सीख चुके हैं। आज के लेक्चर में हम जो टॉपिक डिस्कस कर रहे हैं ना, उनमें से हर बार एनडीए एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं। और इसके अलावा इस वीडियो के लास्ट में मैं आपको कुछ ऐसे शॉर्टकट्स भी बताऊंगा जिससे कि आप बड़े बड़े दिखने वाले क्वेश्चन हैं ना, उनको सेकंडों में सॉल्व कर दोगे। तो बिना टाइम लिए सबसे पहले तो मैं ये बता देता हूँ कि वो दोनों important टॉपिक है कौन से। सबसे पहला तो है conjugate of a complex number, यानी सम्मिश्र संख्याओं के संयुग्म जिसको हम बोलते हैं, और दूसरा है modulus of a complex number. और इन दोनों टॉपिक्स में हम conjugate of a complex number और मॉडुलस ऑफ कॉम्प्लेक्स नंबर, इन दोनों की डेफिनेशन को समझेंगे सबसे पहले तो, फिर इनकी प्रॉपर्टीज़ यानी इनके गुणों को हम पढ़ेंगे, और फिर इन इन्हीं के आधार पर जो हमारे पिछले वर्षों में जो एनडीए एग्जाम में जो क्वेश्चन पूछे गए हैं ना, उन क्वेश्चंस को हम सॉल्व करेंगे। और इस लेक्चर के लास्ट में जितने टॉपिक अब तक हमने कर लिए हैं उन पर कुछ शॉर्टकट बनते हैं, यानी शॉर्टकट मेथड है हमारे पास, उनको हम अप्लाई करना सीखेंगे। तो जब तक मैं फर्स्ट टॉपिक की हमारी स्लाइड निकालता हूं तब तक आप वीडियो को एक बार लाइक ज़रूर कर दें। तो आइए सबसे पहले समझते हैं conjugate of a complex number, सम्मिश्र संख्याओं का संयुग्मी। बिल्कुल आसान सी डेफिनेशन, बहुत आसान है। देखिए कि मान लेते हैं कि हमारे पास एक कॉम्प्लेक्स नंबर है एक्स प्लस आयोटा वाई, ठीक, और इस कॉम्प्लेक्स नंबर को मैं जेड का नाम दे देता हूँ, ठीक। तो z is equal to x plus iota y हमारे पास क्या है, एक कॉम्प्लेक्स नंबर है, एक सम्मिश्र संख्या है। तो इसका जो इसका जो कॉन्जुगेट है उसको हम जेड बार के द्वारा डिनोट करते हैं। किसके द्वारा डिनोट करते हैं, जेड बार। और इसमें बस एक चेंज करना है कि जो इमेजिनरी पार्ट है ना, उसका साइन चेंज करना है। जैसे यहाँ पर प्लस का है तो उसको क्या बनाना है आपने, माइनस का बनाना है। बस ये बन गया इसका कॉन्जुगेट, इसका संयुग्मी। चलो एक सिंपल सा एग्जांपल लेकर के और समझा देता हूँ कि मान लेते हैं कि मेरे पास कॉम्प्लेक्स नंबर क्या है, थ्री प्लस फोर आयोटा है। क्या है, थ्री प्लस फोर आयोटा। तो इसका जो कॉन्जुगेट है जेड बार जो है वो क्या होगा, थ्री, रियल पार्ट को नहीं छेड़ना आपने, सिर्फ इमेजिनरी पार्ट का जो साइन है वो चेंज करना है, तो थ्री माइनस फोर आयोटा हो जाएगा बस।
अब conjugate of a complex number की प्रॉपर्टीज़ पढ़ लेते हैं हम। प्रॉपर्टीज़ को समझना बहुत ही ज़रूरी है क्योंकि इन प्रॉपर्टीज़ का हम क्वेश्चंस को सोल्व करते टाइम यूज़ करेंगे। तो सबसे पहली प्रॉपर्टी देखिए कि यहाँ से मैं आपको समझा देता हूँ साथ के साथ ही कि अगर z बार है हमारे पास, इसका फिर से आप कॉन्जुगेट ले लेते हो, यानी z बार का अगेन बार करते हो तो देखिए यहाँ पर थ्री और ये माइनस है तो इसका क्या हो जाएगा, प्लस फोर आयोटा वापस क्या आ गया, z के बराबर आ गया ना। तो सबसे पहली जो प्रॉपर्टी है इसकी वो ये है कि z बार और उसका फिर से बार करेंगे तो वापस क्या आ जाएगा हमारे पास, z ही आ जाएगा। अब इसकी सेकंड प्रॉपर्टी समझ लेते हैं। सेकंड प्रॉपर्टी में हम देखते हैं कि z प्लस z बार जो है ये किसके बराबर होता है, यानी ये z हमारे पास है, z बार हमारे पास है, दोनों को ऐड करके देखते हैं कि z प्लस z बार, इसमें देखिए कि ये आ जाएगा टू एक्स और ये प्लस का आयोटा वाई है, ये माइनस आयोटा वाई, ये आपस में कैंसिल हो जाएगा तो सिर्फ टू एक्स बचेगा, यानी टू इंटू रियल पार्ट क्या होगा, टू इंटू रियल पार्ट होगा, रियल पार्ट ऑफ z। तो यहाँ से हम कह सकते हैं कि z प्लस z बार जो है two into real part of z के इक्वल होता है। इसी तरह से z माइनस z बार, अगर इसको सोल्व करते हैं तो देखिए अगर माइनस करेंगे तो रियल से रियल पार्ट कैंसिल हो जाएगा और आयोटा वाई और ये माइनस करेंगे तो ये प्लस हो जाएगा, तो ये टू आयोटा वाई यानी two iota into imaginary part of z बचेगा। तो थर्ड प्रॉपर्टी होगी z माइनस जेड बार जो है two into iota into imaginary part of z. Okay, ये मैंने आपको बता ही दिया था कि इमेजिनरी पार्ट में सिर्फ y आता है, आयोटा इमेजिनरी पार्ट में नहीं आता, ठीक है। और x रियल पार्ट है और इमेजिनरी पार्ट ऑफ z लिखोगे तो सिर्फ आप क्या लिखोगे, y ही लिखोगे, आयोटा y नहीं लिखोगे इसमें। और अब देखिए कि फोर्थ प्रॉपर्टी में ये कहता है कि if z plus z bar is equal to zero, अगर z plus z bar is equal to zero है, इसका मतलब क्या है, यहीं से सेकंड प्रॉपर्टी से इसको हम ड्राइव कर लेते हैं, z plus z bar is equal to zero, इसका मतलब रियल पार्ट जीरो है, ठीक। और किसी complex numbers का अगर रियल पार्ट जीरो हो तो वो क्या होता है, प्योरली इमेजिनरी होता है, ठीक। तो z is purely imaginary, purely imaginary. इसी तरह से हम थर्ड से फाइंड आउट कर सकते हैं कि z is equal to z bar हो, यानी z minus z bar is equal to zero, तो इसका मतलब इमेजिनरी पार्ट जीरो हो गया, तो इसका मतलब z जो है वो प्योरली रियल होगा, ठीक। और अब देखिए कि जो सिक्स नंबर पे जो प्रॉपर्टी लिख रहा हूँ बहुत important है, बहुत बार यूज करेंगे हम, कि z इंटू जेड बार ये होता है x square plus y square, x square plus y square, यानी इन दोनों की जब आप मल्टीप्लाई करोगे ना तो ये x square plus y square के बराबर आएगा, यानी रियल पार्ट ऑफ z का square plus imaginary part of z का स्क्वायर आ जाएगा, ठीक है। इसके अलावा जो है आगे सिंपल सी है लेकिन important है प्रॉपर्टीज सभी कि z one plus z two इसका बार क्या होगा, z one bar plus z two bar, यानी आप अलग अलग कर सकते हो। आठवें नंबर पे जो है z one minus z two bar is equal to z one bar minus z two bar, ठीक। इसी तरह से अगर हम मल्टीप्लाई करते तो उसमें भी हम अलग अलग लगा सकते हैं, z one into z two, अगर इन दोनों का इकट्ठा बार है तो आप इसको z one bar into z two bar लिख सकते हो, और सेम टू सेम यही काम आप डिवाइड में कर सकते हो, z one by z two का बार है तो z one bar upon z two bar, okay. तो ये कुल मिलाकर के दस प्रॉपर्टीज़ हैं, इनको आपने याद रखना है। चाहो तो आप वीडियो पॉज करके इनको नोट कर सकते हो या स्क्रीनशॉट भी ले सकते हो। अब देखिए कई बार इन प्रॉपर्टी पर बेस्ड डायरेक्ट क्वेश्चन पूछ लिया जाता है, जैसे सन 2012 में एक क्वेश्चन हमारे से पूछा गया था, if z is equal to minus z bar then which one of the following is correct, कि यदि z बराबर माइनस जेड बार है तो इनमें से कौन सा सही होगा। The real part of z is zero, imaginary part of z is zero, real part of z is equal to imaginary part and sum of real and imaginary part of z is z। तो इन चारों में से हमें बताना है कि कौन सा सही है। तो वैसे तो हमारे सामने फोर्थ प्रॉपर्टी पड़ी है, ठीक है, इस फोर्थ प्रॉपर्टी से पता लग जाता है कि z plus z bar is equal to zero है, तो इसका मतलब क्या है कि z जो है वो किसके इक्वल है, माइनस जेड बार के इक्वल है, ठीक। इसका मतलब ये क्या है, प्योरली इमेजिनरी है, ठीक। प्योरली इमेजिनरी का मतलब इसमें रियल पार्ट ज़ीरो है, ठीक। तो यहाँ पर हमारा ए ऑप्शन जो है बिल्कुल करेक्ट हो जाता है। और बाई चांस आपको ये प्रॉपर्टी याद नहीं रहती है ना, तो आप सिंपल ऐसे लिख लो कि z जो है वो x प्लस आयोटा y है और z बार जो है वो किसके इक्वल है, x माइनस आयोटा y के इक्वल होता है, ठीक। और अब जो भी इक्वेशन दे रखी हो ना उसमें एक बार पुट करके देख लो कि z क्या है, x प्लस आयोटा y, इसमें पुट कर रहे हैं हम z is equal to minus z bar में, ठीक, is equal to X minus iota y with negative sign है, नेगेटिव साइन है तो यहाँ माइनस हो जाएगा और ये प्लस हो जाएगा। ठीक, तो इधर प्लस आयोटा वाई, इधर प्लस आयोटा वाई, तो आयोटा वाई से तो आयोटा वाई कैंसिल हो जाएगा। अब क्या आ गया हमारे पास, x बराबर माइनस एक्स, एक्स के एक रियल नंबर, एक रियल नंबर अपने नेगेटिव के इक्वल कब होता है, जब वो क्या हो, जीरो के बराबर हो। इसका मतलब real part of z is zero, A option is correct. अब देखिए कि एक तो मैंने आपको बताया कि प्रॉपर्टी पर डायरेक्ट क्वेश्चन पूछ लिया जाता है, और दूसरी टाइप का जो क्वेश्चन है कॉन्जुगेट या समयुग्मी पर, वो जो है इस तरह से आपको एक complex numbers दे देंगे और उसका पूछ लेंगे कि इसका कॉन्जुगेट क्या है। ठीक, तो पहले तो जैसे यहाँ पर जो हमें complex numbers दे रखे हैं ना, वो है कि one plus two iota upon two plus iota और इसका स्क्वायर है। तो इसका कॉन्जुगेट फाइंड आउट करना है, और कॉन्जुगेट मैंने आपको किसका सिखाया है, एक्स प्लस आयोटा वाई का। ठीक, तो complex numbers कोई भी दे रखा हो आपको, पहले तो आप उसको इस फॉर्म में रिड्यूस करोगे, और मोस्टली क्वेश्चन जो है इसी तरीके से सॉल्व होंगे कि जो भी आपको दे रखा है complex numbers उसको एक्स प्लस आयोटा वाई की फॉर्म में लिखिए पहले तो। तो पहले देखिए कि यहाँ पर अंदर अंदर वाला सॉल्व कर लेते हैं कि one plus two iota upon two plus iota, इसको रेशनलाइज कर लेते हैं two minus iota upon two minus iota. यहाँ इमेजिनरी पार्ट का साइन चेंज करके और जो है इसको उसी से मल्टीप्लाई उसी से डिवाइड, ऊपर स्क्वायर है तो हम स्क्वायर लगा देते हैं। अब देखिए ऊपर वाले की मल्टीप्लाई करनी होती है टू और प्लस में कितना आ जाएगा टू, और यह होगा आपका माइनस आयोटा और प्लस फोर आयोटा। ठीक, तो देखिए मल्टीप्लाई करने का तरीका मैंने आपको बताया था कि रियल की रियल के साथ माइनस करके इमेजिनरी पार्ट के इमेजिनरी के साथ, ठीक, और फिर उसके बाद ऐसे आपस में मल्टीप्लाई करनी है एक्स की वाई के साथ और वाई की एक्स के साथ। ठीक है, तो अब नीचे जो है a minus b into a plus b, a square minus b square का फार्मूला लग जाएगा, टू का स्क्वायर हो जाएगा फोर और आयोटा का स्क्वायर माइनस वन, तो माइनस माइनस प्लस वन, ठीक, इसका स्क्वायर हो जाएगा। तो ये बचेगा आपके पास four plus three iota upon five और इसका स्क्वायर। ठीक, तो एक बार फिर से हमें स्क्वायर इसका खोलना पड़ेगा, फाइव का स्क्वायर तो हो जाएगा ट्वेंटी फाइव और ऊपर के पार्ट का हम कर लेते हैं कि फोर का स्क्वायर ए स्क्वायर और माइनस ये प्लस बी स्क्वायर होता है वैसे, तो थ्री आयोटा का स्क्वायर करेंगे तो माइनस का नाइन हो जाएगा, आयोटा स्क्वायर माइनस वन होता है। A square plus B square plus two A B, two four ज़ा एट, एट थ्री ज़ा ट्वेंटी फोर आयोटा। ठीक, स्क्वायर खुल गया। स्क्वायर खुलने के बाद देखिए sixteen minus nine seven plus twenty four iota by twenty five, इसको लिखेंगे हम seven by twenty five plus twenty four by twenty five iota. अब इसको लिख देंगे हम सेवन बाई ट्वेंटी फाइव और प्लस में twenty four by twenty five iota. ठीक, तो ये तो हमने इसको a प्लस आयोटा बी की फॉर्म में लिख लिया या x प्लस आयोटा वाई की फॉर्म में लिख लिया। अब ये है सारा किस कुछ किसके बराबर, z के इक्वल। फाइंड आउट क्या करना हमें, z बार फाइंड आउट करना है। तो सिर्फ हम क्या करेंगे, जिस पार्ट के साथ आयोटा लगा उस पार्ट का साइन चेंज कर देंगे, seven by twenty five minus twenty four by twenty five iota. ठीक, तो ऐसा ऑप्शन देखो हमारा नज़दीक ही पड़ा, डी ऑप्शन जो है इसका सही हो जाता है। अब देखिए कॉन्जुगेट पे बेस्ड मैंने आपको दो टाइप की क्वेश्चन करवा दिए, पहला प्रॉपर्टी बेस्ड है, दूसरा जो है सिंपल कॉन्जुगेट फाइंड आउट करना होता है। लेकिन मोस्टली क्वेश्चन आपको ऐसे दिए होंगे जिसको पहले एक्स प्लस आयोटा वाई की फॉर्म में चेंज करना होगा। और तीसरी टाइप का जो क्वेश्चन बनता है ना वो मॉडुलस के साथ कंबाइंड होके बनेगा। ठीक है, यानी उसमें मॉडुलस और कॉन्जुगेट दोनों का यूज़ होगा। तो पहले हमें मॉडुलस क्या होता है ये समझना होगा और उसकी प्रॉपर्टीज़ को समझना होगा, फिर हम उस पर बेस्ड क्वेश्चन करते हैं। अब आगे मॉडुलस के डेफिनेशन पे जाने से पहले देखिए एक क्वेश्चन और मेरे सामने आया है कि यहाँ पर देखिए कि आपको तीन complex numbers दे रखे हैं, Z one, Z two and Z three with non zero complex number, और ये इस इक्वेशन को सेटिस्फाई कर रहे हैं। यहाँ पर ये इक्वेशन है Z square is equal to iota into Z bar. ठीक है, तो ये जो क्वेश्चन हम सोल्व करेंगे ना, तो इसमें एक और कंसेप्ट हमें आगे करना होगा, क्यूब रूट ऑफ यूनिटी। वो भी आसान से ही कंसेप्ट है वैसे तो, लेकिन उस कंसेप्ट को अगर हम इसके साथ मिलाएंगे ना तो ये आसानी से सोल्व हो जाएगा हमारा। ठीक है, तो इस क्वेश्चन को मैं एक बार छोड़ रहा हूँ, ये क्यूब रूट ऑफ यूनिटी के साथ करवाऊंगा मैं। ठीक है, ये एक ही इंस्ट्रक्शन के साथ दो क्वेश्चन एक साथ इकट्ठे आए हुए हैं। ठीक है, दोनों को हम क्यूब रूट ऑफ यूनिटी के साथ ही सोल्व करेंगे। तो अब आगे मॉडुलस ऑफ complex numbers करते हैं।
अब देखिए मॉडुलस को हम एब्सोल्यूट वैल्यू भी कह देते हैं और Hindi में मॉडुलस को कहते हैं मापांक। तो देखिए हमारे पास मान लेते हैं कि एक complex numbers है z, z is equal to x plus iota y. तो इस complex numbers z का जो मॉडुलस है हम इस तरह से डिनोट करेंगे, इस, ठीक है, इस तरह से ये मॉडुलस का साइन होता है, ठीक। और modulus of z is equal to real part का स्क्वायर प्लस इमेजिनरी पार्ट का स्क्वायर अंडर द रूट, ठीक। ये और कुछ नहीं है, modulus of complex number z है। अब यहाँ पे आपको ये तो पता ही है कि x और y क्या है, रियल नंबर्स है, और रियल नंबर का स्क्वायर हमेशा ही क्या होता है, पॉजिटिव होता है। तो यहाँ से एक बात तो क्लियर है कि modulus of z is always greater than और इक्वल टू ज़ीरो, कि ज़ीरो के बराबर हो सकता है, ज़ीरो से बड़ा हो सकता है, ज़ीरो से छोटा ही नहीं हो सकता, क्योंकि किसी भी रियल नंबर का स्क्वायर जो है वो नेगेटिव होता ही नहीं है, हमेशा ही पॉजिटिव होता है, ठीक है। तो एक एग्जांपल मैं लेता हूँ कि जैसे मान लेते हैं मेरे पास एक complex numbers है z, मैं ले लेता हूँ z is equal to जो है माइनस फाइव प्लस टू आयोटा ले लेता हूँ, ठीक। और इसका मुझे मॉडुलस फाइंड आउट करना है, तो क्या करूँगा, रियल पार्ट माइनस फाइव इसका स्क्वायर प्लस इमेजिनरी पार्ट सिर्फ टू का स्क्वायर अंडर द रूट, ठीक। माइनस फाइव का स्क्वायर प्लस ट्वेंटी फाइव होता है और टू का स्क्वायर फोर होता है अंडर द रूट, यानी रूट ट्वेंटी नाइन, ठीक। Square root of twenty nine जो है वो इस complex numbers का मॉडुलस आ जाता है। अब देखिए कि यहाँ पर मैं एक बात आपसे और डिस्कस कर रहा हूँ कि जैसे पिछले लेक्चर में हमने आयोटा की बात की थी कि आयोटा क्या होता है, एक इमेजिनरी नंबर होता है जो माइनस वन के स्क्वायर रूट के इक्वल होता है, ठीक। और हम ये कह हम ये कहते हैं कि आयोटा जो है न तो ज़ीरो के बराबर है, न ही ज़ीरो से बड़ा है और न ही ज़ीरो से छोटा है, यानी आयोटा एक इमेजिनरी नंबर है और इसको किसी रियल नंबर के साथ कंपेयर करना मीनिंगलेस है, ठीक है। तो इसी हिसाब से अगर हमारे पास complex numbers है z one, z two, z three, मान लीजिए इस तरह से कोई complex numbers है, तो अगर मैं ये कहता हूँ कि z one is greater than z two, तो ये मीनिंगलेस बात है, ठीक है। तो सिंपल जो complex numbers है उनको आप कंपेयर नहीं कर सकते, लेकिन जो इनका मॉडुलस है उनको आप कंपेयर कर सकते हो, ये मीनिंगफुल है, ठीक। क्योंकि z1 का मॉडुलस ले लो चाहे z2 या किसी भी complex numbers का मॉडुलस लोगे, वो क्या मिलेगा आपको, एक रियल नंबर मिलेगा, और रियल नंबर्स को आप कंपेयर कर सकते हो, ठीक है। तो आप यहाँ पर z1 और z2 यानी कोई भी दो complex numbers लेकर के उनका मॉडुलस कंपेयर कर सकते हो, लेकिन उन complex numbers को कंपेयर नहीं कर सकते।
अब हम मॉडुलस ऑफ complex number की प्रॉपर्टीज़ को पढ़ते हैं, यानी मापांक के धर्म गुणों को पढ़ते हैं। तो यहाँ पर सबसे पहली जो प्रॉपर्टी है, सबसे पहला जो गुण है वो क्या है कि अगर मॉडुलस ऑफ z, किसी भी complex numbers का मॉडुलस अगर ज़ीरो है तो अब देखिए कि अगर मॉडुलस ज़ीरो हो गया तो ये तो केवल एक ही केस में ज़ीरो हो सकता है। देखो कोई पार्ट नेगेटिव तो हो नहीं सकता क्योंकि स्क्वायर है, इसका मतलब x भी ज़ीरो होगा और y भी ज़ीरो होगा। अगर modulus of any complex number is zero then x, x क्या है, real part of z is zero and imaginary part of z is also zero. ठीक, ये पहली प्रॉपर्टी है। दूसरी प्रॉपर्टी बिल्कुल सिंपल सी बात की है इन्होंने कि जैसे आप देख रहे हो कि z का मॉडुलस क्या है, x square plus y square under the root है। इसी तरह से माइनस जेड का अगर आप करोगे ना तो minus x minus iota y, इसका भी अगर आप करोगे तो माइनस एक्स का स्क्वायर प्लस में माइनस वाई का स्क्वायर अंडर दी रूट. ठीक, तो ये भी क्या होगा, x square plus y square under the root, यानी z का जो मॉडुलस है वो माइनस जेड के मॉडुलस के बराबर ही होता है। ठीक, और अगर z बार का मॉडुलस लोगे तो भी आपका सेम यही आएगा। ठीक, आप करके देख सकते हो z बार में क्या होगा कि जैसे z बार मैं यही बना देता हूँ इसका, ये z बार हो गया और ये देखो ये माइनस का साइन मैंने यहाँ से मिटा दिया, बस ये z बार हो गया, सारा मिट गया। चलो ये x square plus y square same यही आएगा। ठीक, अब देखिए कि अगली प्रॉपर्टी है कि minus of modulus of z is always less than or equal to less than or equal to real part of z and which is always less than or equal to modulus of z। तो देखिए इस बात को मैं इस एक एग्जांपल के थ्रू एक्सप्लेन करता हूँ कि मान लेते हैं हमारे पास z is equal to three minus four iota जो है complex numbers है और इसका जब हम मॉडुलस फाइंड आउट करते हैं तो कितना निकलता है, फाइव निकलता है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर कि माइनस फाइव जो है वो थ्री से लेस है, ठीक, और थ्री क्या है, थ्री जो है वो फाइव से लेस है। यही बात तो हमने कही है कि मॉडुलस का जो नेगेटिव है वो रियल पार्ट से हमेशा छोटा या रियल पार्ट के बराबर होगा, जो कि मॉडुलस ऑफ जेड से छोटा होगा। सेम टू सेम यही बात हम इमेजिनरी के लिए करते हैं कि minus of z is less than or equal to imaginary part of z which is less than or equal to z। ठीक, तो ये दोनों जो स्टेटमेंट है ये थर्ड प्रॉपर्टी की है। और फोर्थ प्रॉपर्टी बहुत important है, यहाँ पर z into z bar Z into Z bar जो है वो जेड मॉडुलस का स्क्वायर होता है। ठीक, जैसे हमने कॉन्जुगेट की प्रॉपर्टी में पढ़ा था ना कि जेड इंटू जेड बार जो है वो किसके बराबर होता है, x square plus y square के बराबर होता है। तो ये वास्तव में क्या है, मॉडुलस ऑफ जेड का स्क्वायर ही तो है। ठीक, तो इसको हम बहुत बार यूज़ करेंगे, याद रखना इसको। अब आगे देखिए फिफ्थ प्रॉपर्टी क्या है। फिफ्थ है कि z one into z two modulus is equal to z one modulus into z two modulus. ठीक, इसी तरह से डिवाइड के लिए है कि z one by z two, अगर ये है तो आप इनको अलग अलग कर सकते हो, z z one modulus by z two modulus, लेकिन जेड टू मॉडुलस जो है या जेड टू जो है वो इक्वल टू ज़ीरो नहीं होना चाहिए, कि अगर ये ज़ीरो होगा तो डिफाइन नहीं होगा ना। और सेवन्थ देखिए कि z one plus z two modulus का स्क्वायर है, तो इसको हम लिखेंगे z one modulus square plus z two modulus का स्क्वायर और plus two into real part of z one z two bar. इसी तरह से इसी तरह से एट्थ प्रॉपर्टी में z one minus z two square, जैसे यहाँ z one plus z two square था ना, यहाँ z one minus z two square है, तो ये ऐसा ही होगा z one square plus z two square. पहले दोनों टर्म्स तो ऐसे ही है, थर्ड टर्म में बस माइनस का साइन हो जाएगा यहाँ पर two into real part of z one into z two bar. Okay, और नाइन्थ प्रॉपर्टी जो है कोई नई नहीं है, इन दोनों को ऐड कर दिया इन्होंने। क्या किया कि z one plus z two square modulus का स्क्वायर प्लस में z one minus z two modulus का स्क्वायर। ठीक, तो अब देखिए कि यहाँ पर ये two into real part of z one z two bar है, ये minus two into real part of z one z two bar है, यानी सेम है बस साइन चेंज है। तो इन दोनों को ऐड करेंगे तो ये आपस में कैंसिल, और ये दो बार ये भी दो बार, तो ये आ जाएगा टू इंटू जेड वन का स्क्वायर प्लस जेड टू का स्क्वायर। ओके, और इसी तरह से टेंथ प्रॉपर्टी आपने याद रखनी है कि a z one minus b z two square plus में, अब ये ए बी आपस में इंटरचेंज हो जाएगा, b z one प्लस में ए जेड टू इसका स्क्वायर, ये किसके इक्वल होता है, ये A square plus B square into same factor यही जेड वन मॉडुलस का square plus Z two modulus का स्क्वायर। ठीक, तो अब आप कहोगे सर कि इतनी प्रॉपर्टीज़ बता दी, याद कैसे रहेगी? तो एक बार देखिए, जस्ट हम एक बार दोबारा देखेंगे ना, आसानी से ये हमारे माइंड में सेट हो जाएगी। पहला तो जैसे बिल्कुल सिंपल है, बताने की ज़रूरत ही नहीं है कि मॉडुलस ऑफ जेड जीरो है तो इसका मतलब रियल एंड इमेजिनरी दोनों पार्ट जीरो होंगे। और दूसरा जो है, चाहे आप जेड का मॉडुलस लो, माइनस जेड का लो या कॉन्जुगेट ऑफ जेड का लो, तीनों के मॉडुलस सेम होते हैं। ठीक, और मॉडुलस ऑफ जेड का नेगेटिव रियल पार्ट से भी छोटा है उसके बराबर है और इमेजिनरी पार्ट से भी छोटा है उसके बराबर है। इसी तरह से मॉडुलस ऑफ जेड जो है रियल पार्ट से बड़ा या उसके बराबर हो सकता है और इमेजिनरी पार्ट या उसके बराबर हो सकता है। फोर्थ important है जेड इंटू जेड बार, ये जेड मॉडुलस ऑफ जेड का स्क्वायर होता है। और ये देखिए कि मल्टीप्लाई करते टाइम आप दोनों को अलग अलग कर सकते हो, डिवाइड करते टाइम इनको सेपरेट कर सकते हो। और ये जैसे हम ए प्लस बी का और ए माइनस बी का होल स्क्वायर का फार्मूला जो लगाते हैं ना, बस यहाँ पर ये लास्ट टर्म आपने ध्यान रखनी है। ठीक है, ये क्योंकि आपको ए प्लस बी का होल स्क्वायर और ए माइनस बी का होल स्क्वायर का फार्मूला याद है, उसी के साथ एनोलॉजी है इसकी, यानी कि सेम है। ठीक है, तो अलग तो है यहाँ पर, लेकिन उस जैसा ही आपको कुछ है तो याद रह जाएगा, कोई प्रॉब्लम नहीं है। नाइन्थ में आपका नया कुछ है नहीं, इन दोनों को ऐड ही करना है। ठीक, और इसमें जो है आपका ए बी और बी ए लगा दिया आपने, बाकी ऊपर वाला फार्मूला यहाँ पर टू की जगह A square plus B square आ जाएगा। अब देखिए कि जैसे कॉन्जुगेट में डायरेक्ट प्रॉपर्टी पे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो इसी तरह से एनडीए एग्जाम में 2014 में मॉडुलस की प्रॉपर्टी पे भी डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा गया। तो यहाँ पर देखिए ये क्वेश्चन आपको गिवन है कि P and Q are two complex numbers. जैसे यहाँ पर हम Z one and Z two लेते हैं ना, ठीक उसी तरह से यहाँ पर पी एंड क्यू दो कॉम्प्लेक्स नंबर ले रखे हैं। Then modulus of quotient of P and Q, इसका मतलब क्या है कि पी बाई क्यू, ये लिखा ना quotient of P and Q, या फिर Hindi में अगर हम देखें तो पी और क्यू के विभाग, पी और क्यू का विभाग पी बाई क्यू होता है। इसका मापांक कितना है, इसका मॉडुलस कितना है, ये हमें बताना है। अब देखिए कि एक एक करके चारों ऑप्शन को पढ़ते हैं। तो पहले मैं कहता greater than the quotient of their moduli. अब क्यूसेंट ऑफ their moduli का मतलब ये है कि मॉडुलाई का मतलब मॉडुलस का प्लूरल होता है, कि P का मॉडुलस ये हो गया और Q का मॉडुलस ये हो गया। और Quotient of their moduli, quotient का मतलब इनको भाग दे दें तो इससे ग्रेटर होगा। क्या ये बात सही है? ऐसी तो मैंने कोई प्रॉपर्टी पढ़ाई नहीं, तो इसका मतलब ये बात तो सही नहीं है। ठीक, तो पहला ऑप्शन तो इसका रॉन्ग है। दूसरा, तो ऐसी प्रॉपर्टी भी मैंने आपको नहीं बताई, इसका मतलब सेकंड पार्ट भी इसका रॉन्ग है। लेस देन और equal to the quotient of moduli, ये बात भी हमने कहीं नहीं की। अब कहता है equal to quotient of their moduli, equal to, ठीक। तो ये देखो यहाँ पर मैंने मिटोई नहीं है, एज it is लिखी हुई है, ठीक है। तो ये देखो ये प्रॉपर्टीज़ का डायरेक्ट यूज जो है कई बार क्वेश्चन में आ जाता है। अब आगे ये क्वेश्चन दिया है मॉडुलस पे ही है। तो यहाँ पर एक complex numbers आपको दिया है और पूछा है कि इसका मॉडुलस किसके इक्वल है, और बहुत important क्वेश्चन है ये, तीन बार रिपीट हो चुका है सेम यही क्वेश्चन। तो हल्का फुल्का सा चेंज इसमें 2017 में आया था, मॉडुलस के साथ आर्गूमेंट और पूछ लिया था। तो अब यहाँ पर one plus two iota upon one minus one minus iota का स्क्वायर, इसका मॉडुलस पूछा गया है, इसका मापांक पूछा गया है। तो जैसे हम कॉन्जुगेट के लिए क्या बताया था मैंने आपको, भी कोई भी complex numbers दे रखा हो उसको x plus iota Y की फॉर्म में लिखेंगे, ठीक। तो जैसे कॉन्जुगेट के लिए x plus iota y के रूप में लिखना होता है, इसी तरह से मॉडुलस के लिए भी हमें इसको x plus iota y के रूप में लिखेंगे, ठीक। तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। वन प्लस टू आयोटा, एक बार ऊपर वाला तो सेम है, नीचे इसका स्क्वायर खोल लेते हैं। One minus a minus b का होल स्क्वायर क्या है, ए स्क्वायर और माइनस बी स्क्वायर और माइनस टू आयोटा, ठीक। खुल गया स्क्वायर इसका, वन प्लस टू आयोटा और इधर वन से one cancel, minus minus plus और ये वन प्लस टू आयोटा, ठीक। तो ये तो आपस में कट हो गया और क्या आ गया, वन आ गया। तो जो हमारा complex numbers है वो वन प्लस जीरो आयोटा आ गया। तो इसका जो मॉडुलस होगा वो क्या होगा, वन का स्क्वायर प्लस जीरो का स्क्वायर अंडर दी रूट, ठीक। तो वन का स्क्वायर वन, तो ये वन ही आंसर आ गया, ठीक। तो वन का स्क्वायर वन और उसका स्क्वायर रूट करेंगे तो अभी वन आएगा, ठीक। तो वन आंसर इसका आ जाएगा। तो डी ऑप्शन जो है वो करेक्ट होगा।
अब देखिए कि इसी टाइप का एक क्वेश्चन और डिस्कस कर लेते हैं, हमारा कंसेप्ट अच्छे से क्लियर हो जाएगा। कि यहाँ पर आपको complex numbers दिया कि one upon one plus three iota minus one upon one minus three iota. इसका Modulus आपने फाइंड आउट करना है, इसका मापांक आपने फाइंड आउट करना है। तो पहले तुम क्या करेंगे, इसका एलसीएम लेंगे one plus three iota into one minus three iota, ठीक, और one minus three iota minus में वन प्लस थ्री आयोटा, ठीक है। अब ऊपर से one minus three iota minus one minus three iota और नीचे a a plus b into a minus b यानी a square minus b square का फार्मूला लगेगा। ए स्क्वायर तो हो गया वन और माइनस थ्री आयोटा का square and nine iota square and plus nine, okay, iota square minus one होता है और थ्री का स्क्वायर नाइन, तो ए स्क्वायर आयोटा स्क्वायर का माइनस वन और एक फार्मूले का माइनस प्लस हो गया, और इधर ऊपर वन से माइनस वन कैंसिल, ये आ गया आपका माइनस थ्री और minus three minus six iota by में टेन, ठीक, ये आ गया जेड, ठीक। अब आपको फाइंड आउट क्या करना है, जेड Modulus. तो इसको मैं लिख सकता हूँ, इसमें रियल पार्ट नहीं है तो zero plus minus six by ten, इसको मैं लिख देता हूँ minus three by five iota, ठीक, या इसको सीधा ही लिख देते हैं हम zero minus three by five iota. इसका Modulus फाइंड आउट करना आपको, Modulus करेंगे तो जीरो का स्क्वायर प्लस में माइनस तीन बटे पाँच का square under the root minus three का square nine by twenty five, zero का स्क्वायर तो जीरो ही होता है, इसका स्क्वायर रूट लेंगे, नाइन का स्क्वायर रूट थ्री और ट्वेंटी फाइव का फाइव, तो थ्री बाई फाइव नाम का कोई ऑप्शन है हमारे पास? यस, सबसे पहले ही पड़ा है, तो ए ऑप्शन जो है इसका सही होगा। अब देखिए प्यारे बच्चों की यहाँ पर कुछ क्वेश्चन ऐसे भी आते हैं जिसमें दूसरे चैप्टर के कंसेप्ट भी साथ में ये डाल देंगे। जैसे यहाँ पर इस क्वेश्चन में आपके लिए ट्रिग्नोमेट्री जो है वो Modulus के साथ डाल दी है। इसी टाइप से ये एक दूसरा क्वेश्चन है, इसमें भी ट्रिग्नोमेट्री का यूज़ हुआ है। तो देखिए वीडियो थोड़ा सा लंबा हो जाएगा, इसलिए आज आप ऐसा करें कि जो कंसेप्ट मैंने बताए ना उन्हीं को पक्का करें, ठीक है। और जो क्वेश्चन मैंने आपको करवा दिए हैं और इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जो है पीडीएफ मैंने दी हुई है, तो उसमें जितने आपसे क्वेश्चन बन सकते हैं उनको सॉल्व कीजिए। और बाकी कल के लेक्चर में मैं सारे करवाऊंगा, लेकिन अभी आपको लेक्चर छोड़ के नहीं जाना है। आगे जैसे मैंने आपको बताया था कि कुछ क्वेश्चन ऐसे हैं जो शॉर्टकट से हो जाएंगे, वो शॉर्टकट्स मैं आपको बता रहा हूँ। अब जैसे एक क्वेश्चन आपके पास स्क्रीन पे डिस्प्ले हो रहा है, ये कंसेप्ट वैसे बेसिक कंसेप्ट ही है जो हम कल के लेक्चर में कर चुके हैं। इसमें अगर ये क्वेश्चन आ जाता है ना, तो one plus iota upon one minus iota power n, ये इक्वल टू है वन। अब पूछता है कि the smallest positive integer n for which, कि वो छोटे से छोटे एन की स्मॉलेस्ट पॉजिटिव वैल्यू बतानी है आपने, जिसके लिए ये एक्सप्रेशन किसके इक्वल हो, वन के इक्वल हो जाए। तो अब देखिए कि जो ये लिखा हो ना कि one plus iota upon one minus iota, ये बहुत बार क्वेश्चन के अंदर रिपीट होती है, मैं आगे आपको दिखाऊंगा अभी। तो आपके लिए शॉर्टकट क्या है, आपने याद रखना है कि one plus iota upon one minus iota, ये हमेशा ही आयोटा के बराबर होता है। और दूसरा शॉर्टकट है कि one minus iota upon one plus iota, ये माइनस आयोटा के बराबर होता है। ठीक, अगर आप ये याद रख लेते हो तो ये क्वेश्चन बिल्कुल ही आसान हो जाता है कि iota power n is equal to one. ठीक, अब iota power n is equal to one क्या होता है कि एन की छोटी से छोटी वैल्यू बतानी है। वैसे तो iota power four, iota power eight, iota power four की टेबल में जो भी आएगी वो सारी किसके इक्वल है, वन के इक्वल होती है। ठीक, लेकिन स्मॉलेस्ट वैल्यू बतानी है तो स्मॉलेस्ट वैल्यू तो क्या है, फोर है। ठीक, तो बी ऑप्शन इसका सही होगा। सेम यही क्वेश्चन दो हज़ार दस में भी रिपीट हुआ है। अब अब देखिए कि इसी टाइप का मैं एक क्वेश्चन एन डी ए टू दो हज़ार ग्यारह में पूछा गया था। कहता है smallest positive integral value of n for which one minus iota upon one plus iota power n is purely imaginary, साथ में और क्या दे रखा है विद पॉजिटिव इमेजिनरी पार्ट, कि one minus iota upon one plus iota power n, ये क्या होना चाहिए, प्योरली इमेजिनरी होना चाहिए, लेकिन इमेजिनरी पार्ट क्या है वो पॉजिटिव भी होना चाहिए। ठीक, तो अब देखिए कि ये आपको पता है कि one minus iota upon one plus iota shortcut मैंने आपको बताया था माइनस आयोटा के इक्वल होता है। ठीक, तो माइनस आयोटा पावर एन, अब अब देखिए कि अगर मैं एन की जगह वन रख देता हूँ तो भी आपको इमेजिनरी तो मिल जाएगा, लेकिन पॉजिटिव नहीं होगा, माइनस आयोटा होगा। मुझे चाहिए पॉजिटिव भी चाहिए और इमेजिनरी भी चाहिए। अगर एन की जगह टू रखूँगा तो आयोटा स्क्वायर माइनस वन हो जाएगा।
तो मुझे रखना पड़ेगा माइनस आयोटा पावर थ्री, ठीक। तो ये हो जाएगा माइनस वन की power three into iota power three, ठीक। Minus one power three minus one हो गया, आयोटा क्यूब जो है वो माइनस आयोटा हो गया, तो minus into minus plus iota, ठीक। तो n is equal to जो है वो थ्री होगा ना, तब ये एक्सप्रेशन जो है किसकी इक्वल होगी, purely imaginary with positive imaginary part की इक्वल होगी। अब देखिए कि ये क्वेश्चन और आपके सामने डिस्प्ले हो रहा है, इसको भी आप इन्हीं शॉर्टकट के बेस पे कर सकते हो कि यहाँ पर आपको दिया हो कि one plus iota power four n plus five और नीचे दिया हुआ कि one minus iota power four n plus three, ठीक। तो अब यहाँ पर देखिए कि ऊपर फोर एन प्लस फाइव है, नीचे फोर एन प्लस थ्री है, तो मैं इसको लिख सकता हूँ कि one plus iota power four n plus three into one plus iota power two. देखो four n plus three into two, three plus two five होगी ना, और नीचे है one minus iota power four n plus three. अगले स्टेप में हम क्या करेंगे कि ऊपर पावर सेम है ना, इसकी इकट्ठी लगा दूंगा, one plus iota upon one minus iota power four n plus three, और इधर से वन प्लस आयोटा का स्क्वायर मैं खोल दूंगा, ए स्क्वायर प्लस में बी स्क्वायर, ठीक, आयोटा स्क्वायर माइनस वन होता है ना, और प्लस में टू आयोटा, ठीक। और और इधर से दोनों शॉर्टकट तो आपको याद हो ही गए हैं, one plus iota upon one minus iota, iota के इक्वल है। तो एक बार मेरे पास जगह कम इनको मिटा देता हूँ मैं। तो ये पार्ट तो क्या है, iota, iota power four n plus three, और ये वन से वन कैंसिल हो गया, इंटू टू आयोटा हो गया। अब देखो आयोटा पावर ये हो गया आपका iota power four n into iota power three into two iota. अब आयोटा की पावर फोर का मल्टीपल है तो ये तो वन हो जाएगा, और आयोटा क्यूब जो है वो माइनस आयोटा के बराबर होता है इंटू टू आयोटा। अब देखिए iota into iota, iota square, iota square minus one, minus into minus plus, और ये सारा मिला करके किसके इक्वल आ जाएगा, टू के इक्वल आ जाएगा। तो हमारा जो है यहाँ पर ए ऑप्शन सही होगा।
तो प्यारे बच्चों, उम्मीद करता हूँ कि आज का लेक्चर आपको बहुत पसंद आया होगा, और पसंद आया तो इसे ज़रूर लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। और नेक्स्ट लेक्चर की अगर हम बात करें तो उसमें हम कॉन्जुगेट और Modulus दोनों कंसेप्ट के आधार पर जो हमारे और क्वेश्चन बच गए हैं, जिसमें ट्रिग्नोमेट्री वगैरह मिक्स है, थोड़े से टिपिकल क्वेश्चन आते हैं, उन सभी को हम सॉल्व करेंगे। Thank you, have a nice day.